बात है मार्च 2020 की। लॉकडाउन में खाली बैठे बैठे हमारा 3D प्रिंटर बोर हो रहा था तो इंस्पिरेशन के लिए हमने इंटरनेट पर कुछ प्रोजेक्ट सर्च किए। तभी हमारी नजर पड़ी इस वीडियो पर, bomb disposal unit to get expensive gadget, five robots. हमने सोचा चलो एक तो हमारे काम आएगा। सब कुछ ठीक जा रहा था अंटिल हमने ये नोटिस किया, एक बॉम्ब डिस्पोजेबल रोबोट के ऊपर प्लास्टिक का कैमरा मॉड्यूल। पर क्यों? इस बात का पता लगाने के लिए मैं गया NRTC की वेबसाइट पे। National radio and telecommunication corporation Pakistan की कंपनी है जो उनके डिफेंस फोर्सेस के लिए टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट बनाती है। फ्रंट पेज पर मुझे इस बॉट की फोटो तो दिख गई, बट यहाँ पर इसके बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी। और फिर मेरी नज़र पड़ी इस पर, एक डिफेंस सेक्टर की कंपनी की वेबसाइट नॉट सिक्योर। ये देख के हमारा दिल पिघल गया। सो हमने सोचा क्यों ना इसी का ही एक इम्प्रूव वर्जन बना के अपने पड़ोसी की थोड़ी हेल्प कर दी जाए। बट उससे पहले I decided to make some changes. First I modified the chassis, added some compartments and better color scheme. Next, I replaced the pan tilt camera with better and tougher GoPro. And instead of fixed wheels, हमने सोचा क्यों ना इस बार आर्टिकुलेटेड व्हील्स का यूज़ किया जाए ताकि ये ऑब्स्टिकल्स के ऊपर से निकालने में आसानी हो। नेक्स्ट हमने किया थोड़ा सा CAD magic and this was the final result. सब कुछ 3D printed है एंड फाइल्स का डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टॉप पार्ट में हमने तीन कंपार्टमेंट दिए हैं फॉर फ्यूचर एक्सपेंशन और हर व्हील पे लगा है एक सर्वो मोटर ताकि हम व्हील्स को ऊपर नीचे कर सके कुछ इस तरह से। इससे हमें सीढ़ियाँ चढ़ने में या फिर छोटे ऑब्स्टिकल्स के ऊपर से निकलने में आसानी होगी। नेक्स्ट हमने सब कुछ 3D प्रिंट करके असेंबल किया एंड फाइनली हमारा बॉट रेडी था। So I decided to test it and then ये हुआ। ये भाई साहब उठने से पहले ही चल बसे। ये जो आवाज़ सुन रहे हो ये हमारे बॉट की रीसेट होने की आवाज़ है, बिकॉज हमारे बॉट में लगी हैं चार सर्वो मोटर्स जिसके ऑन होते ही एक हाई पावर सर्ज क्रिएट होता है जिसे हैंडल करना हमारी यूएसबी पोर्ट की बस की बात नहीं है। सो, हमारा माइक्रो कंट्रोलर बार बार रीसेट होता रहता है। इसका एक ईजी सोल्यूशन है एक बेंच पावर सप्लाई या तो बैटरीज। बट जब तक हमें ये बात समझ में आती काफ़ी देर हो चुकी थी, डैमेज वाज ऑलरेडी डन। बार बार हाई करंट ड्रॉ की वजह से ये मेरे साइड वाले यूएसबी पोर्ट आज तक काम नहीं करते हैं। सो, हमने बॉट में थोड़े से चेंजेस किए, सर्वो मोटर को अलग से पावर करने के लिए हमने एक नया जुगाड़ लगाया एंड फाइनली हमारे बॉट में थोड़ी सी जान आई। ये है लेग मैकेनिज्म का डेमो। सात वोल्ट की बैटरी लगाने के बाद there were no power issues. So हमने एक एंड्रॉयड ऐप बनाई बॉट को ब्लूटूथ से कंट्रोल करने के लिए। अब हमारे पास था प्रॉपर कंट्रोल। ऐप में दो स्लाइडर बने हुए हैं जो आगे और पीछे के लेग्स को इंडिविजुअली कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हमें किसी कम स्पेस की जगह से जाना है तो हम अपनी बॉट की हाइट को ऊपर नीचे करके आसानी से निकल सकते हैं। इतनी मेहनत करने के बाद फाइनली हमारा बॉट रेडी है, कम्प्लीटली वायरलेस। इसके सारे मूवमेंट्स को हम एक एंड्रॉइड ऐप से कंट्रोल कर सकते हैं। हाइट चेंज करने के लिए ऐप में दो स्लाइडर हैं जिसे यूज करके हम बॉट को किसी भी एंगल पे सेट कर सकते हैं। इसमें दो कैमरे लगे हुए हैं, एक है गोप्रो और एक है WiFi camera for live video streaming जो कुछ इस तरह से दिखता है। This video was made for educational purpose. इसकी सारी फाइल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी एंड ऑब्वियसली ये 3D printed है, सो रफ एनवायरनमेंट में ढंग से काम नहीं करेगा। और इसमें छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि व्हील स्लिप करते हैं क्योंकि ये प्लास्टिक के बने हुए हैं, सो इनमें कोई ग्रिप नहीं है और ऐप भी थोड़ी सी बगी है। So don't take it seriously. And हमारे छोटे उस्ताद पे भी काम चल रहा है, जल्दी एक नई अपडेट आएगी। तब तक ये पुराना वीडियो देख सकते हो और ये पसंद आया तो प्लीज सब्सक्राइब।